आज के इस वीडियो में हम आपको हम्पी के बारे में बताएंगे और जिन लोगों के लिए हम्पी शब्द नया है उनको मैं याद दिला दूं कि अगर बचपन में आपने अकबर बीरबल के किस्से सुने हैं उत्तरी भारत में, तो वैसे ही कुछ किस्से तेनाली रामा और राजा कृष्णदेव राय के बारे में भी सुने जाते हैं साउथ में। और ये वही एम्पायर है जहां पर तेनाली रामा हुए हैं, यानी कर्नाटका का vijayanagar empire और उसकी राजधानी हम्पी। जी हां, चौदहवीं शताब्दी में कहते हैं कि यह दुनिया के सबसे अमीर शहरों में से एक था और पूरी दुनिया से लोग यहां आते थे व्यापार करने के लिए। ये एक ऐसा शहर था जिसमें कहते हैं कि पिघला हुआ सोना तक दबा हुआ था कई पत्थरों के बीच में। अब हम्पी की हम बात क्यों कर रहे हैं, तो मैं उसके लिए आपको बता दूं कि ये सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाला शहर है इंटरनेट पर अगर आप देखेंगे, और ऐसा इसलिए है क्योंकि ये एक खुला संग्रहालय है, यानी एक ऐसा खुला हुआ शहर जो अब खंडहर में तब्दील हो चुका है, फिर भी बहुत सुंदर लगता है। इस शहर में 1600 से ज्यादा मंदिर थे और साथ ही तुंगभद्रा नदी के किनारे बसे हुए इस शहर में कई सारी बातें ऐसी हैं जिनके रहस्य अब धीरे-धीरे सामने आ रहे हैं।
हम्पी की खूबसूरती के बारे में तो आपने कई जगह पढ़ा होगा। आज हम आपको हम्पी के विध्वंस की कहानी सुनाने जा रहे हैं। हम्पी की कहानी शुरू होती है विजयनगर साम्राज्य से। विजयनगर साम्राज्य जिसकी राजधानी रहा हम्पी। विजयनगर साम्राज्य लगभग 1350 ईस्वी से 1565 ईस्वी के बीच फलता फूलता रहा और इसकी स्थापना की थी राजा हरिहर ने। विजयनगर का अर्थ होता है जीत का शहर। मध्य युग के इस शक्तिशाली हिंदू साम्राज्य की स्थापना के बाद से ही इस पर लगातार आक्रमण होते रहे, लेकिन इस साम्राज्य के राजाओं ने इसका कड़ा जवाब दिया। ये साम्राज्य कभी दूसरों के अधीन नहीं रहा। इसकी राजधानी को कई बार मिट्टी में मिला दिया गया, लेकिन ये फिर से उठकर खड़ा हो गया। हम्पी के मंदिरों और महलों के खंडहरों को देखकर ये पता लगाया जा सकता है कि ये कितना भव्य रहा होगा। इसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर में शामिल किया है। हाल के कुछ सालों में ये इंटरनेट पर सबसे ज्यादा सर्च करने वाले शहरों की लिस्ट में सबसे ऊपर रहा है। हम्पी मध्यकालीन हिंदू राज्य विजयनगर साम्राज्य की राजधानी था। भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित ये नगर यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थलों की सूची में भी शामिल है। यहाँ दुनिया के सबसे बेहतरीन और विशालकाय मंदिर बने हुए थे, जो अब खंडहर में बदल चुके हैं। ये माना जाता है कि एक समय में हम्पी रोम से भी समृद्ध नगर था। यहाँ मंदिरों की खूबसूरत श्रृंखलाएं हैं, इसीलिए इसे मंदिरों का शहर भी कहा जाता है।
राजा कृष्णदेव राय ने 1509 से पंद्रह के बीच हम्पी में शासन किया था। कृष्णदेव राय जब तक जीवित थे, तब तक इस राज्य पर और इसकी राजधानी पर किसी भी प्रकार की आंच नहीं आई। विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत कर्नाटका, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश के राज्य आते थे। कृष्णदेव राय की मृत्यु के बाद इस विशाल साम्राज्य को बीदर, बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर और बरार की मुस्लिम सेनाओं ने 1565 में क्रूरतम हमला करके नष्ट कर दिया। भयंकर लूटपाट और कत्लेआम हुआ और संपूर्ण शहर को खंडहर और लाशों के ढेर में बदल दिया गया। ये इतिहास का सबसे क्रूरतम हमला था। कृष्णदेव राय की मृत्यु के बाद अंत में केवल एक बिरार की मुस्लिम रियासत को छोड़कर बीजापुर, बीदर, गोलकुंडा और अहमदनगर के क्रूर मुस्लिम शासकों ने एक साथ विजयनगर पर आक्रमण कर दिया। तब राजा सदाशिव राय गद्दी पर थे, लेकिन उनके साथ राज्य के मुसलमानों और उनकी ही सेना की एक मुस्लिम टुकड़ी ने गद्दारी कर दी। ये युद्ध तालकोट में हुआ था। सेनापति राय ने संयुक्त मुस्लिम आक्रमण में विजयनगर की सेना का नेतृत्व किया। घमासान युद्ध के दौरान विजयनगर की सेना जीतने ही वाली थी कि उसके मुस्लिम कमांडर अपने अपने सैनिक जत्थे लेकर हमलावर सेना के साथ जाकर मिल गए। इससे युद्ध का नजारा ही बदल गया। सेनापति आलिया राय कुछ सोच पाते उससे पूर्व ही उन्हें पकड़ लिया गया। आलिया राय को पकड़कर उन्हें तत्काल मार दिया गया। सदाशिव जानता था कि जीत हमारी सेना की ही होनी है, लेकिन जब उसको विजयनगर की सेना की हार की खबर मिली तो वो जितना संभव हुआ उतनी धन संपत्ति समेटकर हम्पी से पलायन कर गया। विजयनगर की सेना उस समय दक्षिण की अजेय सेना मानी जाती थी, लेकिन भारतीय हिंदू राजाओं की उदारता अक्सर उनके लिए घातक बन जाती है। तालीकोट के युद्ध में भी यही हुआ। 25 दिसंबर 1564 विजयनगर के पतन की तारीख बन गई। सदाशिव राय का शाही परिवार तब तक पेनुकोंडा, जो कि इस समय अनंतपुर जिले में स्थित है, वहां पहुंच चुका था। पेनुकोंडा को उसने अपनी नई राजधानी बनाया, लेकिन वहां भी नवाबों ने उसे चैन से नहीं रहने दिया। बाद में वहां से हटकर चंद्रगिरी, जो कि अब चित्तूर जिले में है, उसे उन्होंने अपनी राजधानी बनाया। वहां शायद किसी ने उनका पीछा नहीं किया। विजयनगर साम्राज्य करीब 80 वर्ष और चला, लेकिन गद्दारों के कारण विजयनगर साम्राज्य 1646 में पूरी तरह इतिहास के कालचक्र में दफन हो गया। इस वंश के अंतिम राजा रंगराय तृतीय थे, जिनकी शायद 1680 में मौत हो गई। आलिया राय के मारे जाते ही विजयनगर की सेना तितर-बितर हो गई। मुस्लिम सेना ने विजयनगर पर कब्जा कर लिया। इसके बाद वैभव, कला तथा विद्वता की इस ऐतिहासिक नगरी में लूट, हत्या और ध्वंस का जो तांडव शुरू हुआ, उसकी नादिर शाह की दिल्ली लूट और कत्लेआम से ही तुलना की जा सकती है। इन हमलों के दौरान मंदिरों और मूर्तियों पर लगातार हथौड़े बरसते रहे। हमलावरों का एकमात्र लक्ष्य था विजयनगर का ध्वंस और उसकी लूट।
शायद साम्राज्य हथियाना उनका प्रथम लक्ष्य नहीं था। विजयनगर में आज 1600 से भी ज़्यादा मंदिरों के अवशेष हैं। बड़ाव लिंगा मंदिर आज भी शिव भक्तों में काफ़ी लोकप्रिय है, क्योंकि यहाँ पर जो शिवलिंग है वो एक ही पत्थर से बनाया गया है और काफ़ी बड़ा शिवलिंग है। अगर आप हम्पी घूमने जाते हैं तो आप तुंगभद्रा नदी में एक बास्केट नुमा नाव में बैठकर भी इसकी सैर कर सकते हैं। देश विदेश से आज भी हजारों पर्यटक हर साल हम्पी की भव्यता देखने आते हैं। इनमें से ज़्यादातर साइकिल लेकर हम्पी शहर का दौरा करते हैं। हम्पी को कभी किष्किंधा और पंपा के नाम से भी जाना गया था। पंपा यानी पार्वती, जैसे उत्तर प्रदेश में काशी यानी वाराणसी को शिव की नगरी कहा जाता है, वैसे ही दक्षिण भारत में हम्पी को मां पार्वती की नगरी कहा जाता है। हम्पी का उल्लेख किष्किंधा के नाम से रामायण में भी मिलता है और कहा जाता है कि राम के काल में यहाँ वानरों का राज था। यहाँ की चट्टानें देखकर आज भी इस बात का एहसास होता है।
अब मैं आपको बता देता हूं कि हम्पी अगर आपको देखना है, अगर आप हम्पी विजिट करना चाहते हैं तो आप कैसे जा सकते हैं। कर्नाटका का हुबली एयरपोर्ट हम्पी का सबसे नजदीकी एयरपोर्ट है, जो कि हम्पी से करीब 166 किलोमीटर दूर है। और बेंगलुरु से आप हुबली पहुंच सकते हैं, आप टैक्सी बस से भी पहुंच सकते हैं। अगर आप रेल मार्ग से आ रहे हैं तो हम्पी का सबसे नजदीकी जो रेलवे स्टेशन है वो हॉस्पेट जंक्शन है, जो हम्पी से 13 किलोमीटर दूर है और देश के प्रमुख शहरों से ये जुड़ा हुआ है। आप बेंगलुरु से, हैदराबाद से, गोवा से, मुंबई से यहां पहुंच सकते हैं। और सड़क मार्ग से अगर आपको आना है तो सड़क मार्ग से कर्नाटक स्टेट रोड कॉरपोरेशन की जितनी बसेस हैं वो आपको हॉस्पेट और हम्पी तक पहुंचा सकती हैं। लेकिन यकीन मानिए कि अगर आप अभी तक हम्पी नहीं गए हैं तो हम्पी आपके लिए जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये शहर आज नहीं है लेकिन तब भी एक ऐसी कहानी कहता है जो शायद हमारी आने वाली पीढ़ियों को सुनने की जरूरत है, देखने की जरूरत है। इतनी सारी कहानियां हैं जो इस शहर की गलियों में घूमते घूमते आपको सुनाई देंगी। आप वहां जाकर कुछ ऐसा फील करेंगे जो शायद वहां बिना जाए संभव नहीं है। और जो लोग साइकिल चलाने के शौकीन हैं उनके लिए जन्नत है, क्योंकि साइकिल सिटी भी कहा जाता है। आप साइकिल से इसके सारे स्मारकों तक जा सकते हैं। 3 से 4 दिन का समय कहा गया। अगर आप शहर को पूरी तरह से देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, वहां की आबो हवा को महसूस करना चाहते हैं, तो 3 से 4 दिन में आप हम्पी घूम सकते हैं। कोशिश करेंगे आने वाले दिनों में और भी कुछ ऐसे डिटेल्ड वीडियो हम आपके लिए लेकर आएं, ताकि हमारे देश की जो सांस्कृतिक और ऐतिहासिक धरोहर हैं उनके बारे में हम आपको बता सकें। इससे जुड़े अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप वीडियो के नीचे पोस्ट कर सकते हैं। हमारी कोशिश रहेगी कि आपके सभी सवालों के उत्तर हम देने की कोशिश करें। Thanks so much.